हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रिजवाना सिंधी, स्वागत है आपका Classic Tadka में। तो आज हम बनाने वाले हैं गुजरात की फेमस sweet डिश सुखड़ी, जिसे हम सुखड़ी भी कहते हैं, gol papdi भी कहते हैं और आटे की बर्फ़ी भी कहते हैं। सब इसे अलग-अलग नामों से जानते हैं। वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए फिर शुरू करते हैं sukhadi kese banaye। Sukhadi बनाने के लिए हम ये सब चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे। ये मैंने 500 ग्राम गेहूं का आटा लिया है, बारीक वाला। हमें दरदरा आटा का इस्तेमाल नहीं करना है, हमें जो रोटी बनाते हैं वो बारीक वाला आटा, लिस्सा आटा लेना है। और ये मैंने 500 ग्राम शुद्ध घी ले लिया है। अगर आप चाहो तो तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हो, आपकी चॉइस पर है। ये मैंने सफ़ेद तिल ले लिया है एक कटोरी, देखिए। और ये मैंने 500 ग्राम जितना देसी गुड़ ले लिया है, जिसको मैंने इस तरीके से कट कर लिया है। आप चाहो तो नॉर्मल गुड़ भी ले सकते हो। और ये कुछ ड्राई फ्रूट हैं जिसमें काजू, बादाम और पिस्ता लिए हैं मैंने, और उसको मैंने कट कर लिया है गार्निशिंग के लिए। तो चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं। ये मैंने एक बड़ी स्टील की थाली ले ली है जिसमें मैंने घी डाला है और घी को इस तरह से मैं ग्रेस कर लूँगी। देखिए ब्रश की मदद से इस तरह को घी, घी को हम फैला देंगे प्लेट में और साइड में कर देंगे। ये मैंने कढ़ाई ले ली है जिसमें मैं सब घी डाल दूँगी जो मैंने निकाल के रखा है, और घी को अच्छे से हम गर्म होने देंगे। गैस की फ्लेम को हम पहले फुल रखेंगे और घी गर्म हो जाएगा उसके बाद मीडियम स्लो कर देंगे। और घी गर्म हो जाने के बाद सबसे पहले हम इसमें गेहूं का आटा डाल देंगे और आटा डालने के बाद उसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। इसको अच्छे से मिक्स करना ज़रूरी है, इस बात का ध्यान रखें कि इसमें बिल्कुल भी लम्स ना पड़े। तो आप धीरे-धीरे करके चम्मच चलाते हुए आटे और घी को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। देखिए आटा और घी अच्छे से मिक्स हो चुका है। और गैस की फ्लेम को मीडियम स्लो पे रखते ही आटे को अच्छे से भूनते रहिए और चम्मच को चलाते रहिए। और इस बात का भी ध्यान रखें कि नीचे आटा लगे नहीं, यानी कि जले नहीं। देखिए हमने कम से कम पाँच मिनट तक आटे को अच्छे से भूना है और बहुत बढ़िया खुशबू आ रही है। और सबसे पहले हम इसमें जो सफ़ेद तिल लिए हैं वो हम इसमें डाल देंगे और उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए अच्छे से मिक्स हो चुका है और आटे की बढ़िया सी भूनने की खुशबू आ रही है। उसके बाद जो हमने देसी गुड़ लिया है वो हम इसमें डाल देंगे और चम्मच चलाते हुए उसको अच्छे से मिक्स करेंगे। आटा और घी बहुत गर्म होता है तो घी अंदर गुड़ मेल्ट होने लगता है। देखिए अगर इस टाइम पे आपको लगे कि आपकी कढ़ाई बहुत गर्म हो चुकी है, घी वगैरह बहुत गर्म है, तो गैस की फ्लेम को बंद कर दें और उसको अच्छे से मिक्स कर दें। वो इतना गर्म होता है कि गुड़ अंदर आसानी से मेल्ट हो जाता है। और जो हमने थाली ग्रेस करके रखी थी उसके अंदर हम सभी मिक्सचर को निकाल लेंगे और इस तरह चम्मच की मदद से उसको इस तरह से फैला देंगे। देखिए ये बहुत गर्म होता है तो पहले आप हाथों से ना करें, इस तरह से चम्मच की हेल्प लेते हुए उसको अच्छे से फैला दें। देखिए ये हमने अच्छे से फैला दिया है। चम्मच को प्रेस करते हुए उसे अच्छे से आप सेट कर लीजिए। देखिए ये अच्छे से हो चुका है। अब हमने जो ड्राई फ्रूट कट करके रखे हैं वो हम इस पर ड्राई फ्रूट डाल देंगे। देखिए आपको जो भी ड्राई फ्रूट पसंद हो इस, आप इसके ऊपर डाल सकते हो, खोपरा भी डाल सकते हो, खसखस भी डाल सकते हो। आपको जो भी ड्राई फ्रूट खाना पसंद करो आप इस पर फैला दें, अच्छे से गार्निश कर दें और उसको भी चम्मच से आप इस तरह से प्रेस करते हुए दबा दें कि ड्राई फ्रूट भी अंदर अच्छे से सेट हो जाए। और इसे हम अब कट कर लेंगे छुरी की मदद से। ये गरम गरम होता है तभी आप इसे छुरी से कट कर लीजिए। देखिए हमने छुरी ले ली है, उसको आप जिस जैसे भी आकार देना चाहो उसके हिसाब से आप उस पर चीरे लगा दीजिए। और जब वो ठंडा हो जाएगा उसके बाद आप उसे खा सकते हो। देखिए हमने इस तरीके से टुकड़ों में उसे कट कर लिया है। अब उसे ठंडा होने के लिए हम रख देंगे। 20 से 25 मिनट के बाद हम उसे अब निकाल के देखेंगे, ये अच्छे से सेट हो चुकी है। देखिए आसानी से निकल रही है और ये बहुत सॉफ्ट बनकर रेडी होती है कि मुंह में जाते ही वो अच्छे से घुल जाए। तो आप भी इसे ज़रूर बनाएं और अपनी फैमिली मेम्बर को खिलाएं। ये बच्चे और बड़ों सभी को बहुत पसंद आती है। और कमेंट बॉक्स में मुझे बताएं कि आपको ये सुखड़ी की Recipe कैसी लगी। और नई नई Recipe जानने के लिए मेरी चैनल Classic Tadka के साथ बने रहिए। और अब तक आपने मेरी चैनल Classic Tadka को Subscribe ना किया हो तो प्लीज़ आप सबसे रिक्वेस्ट है कि Classic Tadka को Subscribe कीजिए, लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा Share कीजिए। दुआओं में याद कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।
Video अच्छी लगी तो Subscribe करो ऐसे और बेल Notification ऑन करो ऐसे और फिर लाइक करो ऐसे।